Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण अभी चर्चा में क्यों बनी हुई है? क्योंकि हाल ही में भारत सरकार ने Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण P M A Y G के अंतर्गत अपने ग्रामीण आवास योजना को बढ़ाने के लिए देश भर में कच्चे घरों का सर्वेक्षण शुरू करके और आवास सखी मोबाइल ऐप लॉन्च करके महत्वपूर्ण कदम उठाया है। और इस पहल का उद्देश्य पक्के सभी मौसम के अनुकूल घरों के लिए नए लाभार्थियों की पहचान करना तथा अपर्याप्त आवास वाले परिवारों की मदद करना है। और मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूँ कि इस तरह की जो योजनाएं हैं ना, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा, क्योंकि इनसे आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, अपने एग्जाम के सिलेबस उठा के देखिए, आप लोगों को मालूम भी रहेगा। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं। कच्चे मकानों के सर्वेक्षण का उद्देश्य क्या है? तो आवास की अपर्याप्तता को संबोधित करना। इसका उद्देश्य कच्चे मकानों में रहने वाले परिवारों के बारे में आंकड़े एकत्रित करना, ताकि सरकार को सबसे अधिक आवश्यकता वाले लोगों पर अपने संसाधनों को केंद्रित करने में सहायता मिल सके। जिन लोगों के पास पक्का घर नहीं है, उनके लिए पक्का घर उपलब्ध करवाया जा सके। आवास सखी मोबाइल ऐप को समर्थन। यह सर्वेक्षण हाल ही में लॉन्च आवास सखी मोबाइल ऐप का पूरक होगा, जो लाभार्थियों के लिए आवेदन प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करता है तथा उन्हें आवास से संबंधित जानकारी और संसाधनों तक आसान पहुंच भी प्रदान करता है। Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण क्या है? तो 2016 में शुरू की गई P M A Y G का उद्देश्य समाज के सबसे गरीब लोगों को आवास उपलब्ध कराना, यह सुनिश्चित करने के लिए कि सहायता सबसे अधिक पात्र लोगों तक पहुंचे और प्राप्तकर्ताओं का चयन एक कठोर तीन चरणीय सत्यापन प्रक्रिया के माध्यम से किया जाता है। इसमें आप देखिए सामाजिक, आर्थिक, जातिगत, जाति जनगणना 2011, ग्राम सभा की मंजूरी और जियो टैगिंग शामिल है। देखिए जनगणना की अगर हम लोग बात करें तो अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के समय से शुरुआत हुई थी। अठारह सौ इक्यासी से नियमित जनगणना शुरू हुई थी लॉर्ड रिपन के समय से। हर दस साल में होती है ना, 2021 में होनी चाहिए थी क्योंकि 2011 में हुई थी, लेकिन कोरोना महामारी के कारण अभी तक भी नहीं हो पाई है। P M A Y G के अंतर्गत लाभार्थियों को प्राप्त होगा। वित्तीय सहायता की बात करें तो मैदानी क्षेत्रों में एक दशमलव बीस लाख रुपए और पूर्वोत्तर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों सहित पहाड़ी राज्यों में एक दशमलव तीस लाख रुपए दिए जाते हैं, एक लाख तीस हजार।
शौचालय होती अतिरिक्त सहायता, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण या फिर महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना या किसी अन्य समर्पित वित्त पोषण स्रोत जैसी योजनाओं के साथ साथ अभी के साथ अभिसरण के माध्यम से शौचालयों के निर्माण के लिए बारह हजार रुपये दिए जाते हैं। शौचालयों के निर्माण के लिए रोजगार सहायता, आवास निर्माण के लिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के माध्यम से लाभार्थियों के लिए नब्बे ऑब्लिक पंचानवे व्यक्ति दिवस अकुशल मजदूरी रोजगार का अनिवार्य प्रावधान भी है। मनरेगा के बारे में भी याद रखिए, इससे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। और एक योजना है मनरेगा कार्ड के बारे में आप लोगों ने सुना भी होगा। और अगर किसी को वो नहीं मिल, पहले नरेगा के नाम से जानते थे इसे, अब मनरेगा के नाम से जानते हैं। किसी को रोजगार नहीं मिल रहा है तो मनरेगा के तहत वो रोजगार ले सकता है। क्या कर सकता है? रोजगार ले सकता है। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act 2006 2005 सुने हैं ना, उसी की बात हो रही है। सौ दिन का आप देखते हैं कि रोजगार मिलता है ना। बुनियादी सुविधाएं, तो प्रासंगिक योजनाओं के साथ अभिसरण के माध्यम से पानी और तरलीकृत पेट्रोलियम गैस और बिजली कनेक्शन तक पहुंच। लागत साझाकरण की बात करें तो केंद्र राज्य मैदानी क्षेत्रों के मामले में साठ अनुपात चालीस के अनुपात में व्यय साझा करते हैं दोनों मिलकर। पूर्वोत्तर राज्यों, दो हिमालयी राज्यों हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के मामले में नब्बे परसेंट आप देखते हैं कि केंद्र का रहता है, दस परसेंट राज्य का रहता है। लद्दाख सहित अन्य केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में केंद्र पूरा सौ परसेंट लागत खर्च करती है। यहाँ ये आप देखेंगे कि एस बी एम जी के तहत प्रगति, तो सरकार ने दो दशमलव पंचानवे करोड़ घर बनाने की महत्वाकांक्षा महत्वाकांक्षी लक्ष्य रखा है। अगस्त 2024 तक दो दशमलव चौरानवे करोड़ घरों को मंजूरी दी जा चुकी है तथा दो दशमलव चौंसठ करोड़ घर बनकर तैयार हो चुके हैं, जिसकी जिससे लाखों ग्रामीण परिवारों की जीवन स्थिति में स्थितियों में उल्लेखनीय सुधार भी हुआ। हालिया घटनाक्रम, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने क्या केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अगस्त 2024 में मौजूदा इकाई सहायता पर दो करोड़ अतिरिक्त घरों के निर्माण के लिए वित्तीय सहायता को मंजूरी दी और एस बी एम जी पात्रता मानदंड को लचीला बनाया गया है और बाइक या स्कूटर के मालिक अब लाभार्थी सूची में शामिल हो सकते हैं और पंद्रह हजार रुपये प्रति माह तक आय अर्जित करने वाले लोग भी अब आवास के लिए पात्र होंगे। पहले सीमा दस हजार रुपये रखी गई थी। और आप देखिए वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस, चौबीस से उनतीस, वित्त वर्ष 2024 से 29 तक चलने वाले इस पहल का उद्देश्य मौजूदा आवास आवश्यकताओं को पूरा करना है, लगभग 10 करोड़ व्यक्तियों को लाभान्वित करना तथा उन लोगों के लिए सुरक्षित, स्वच्छ और सामाजिक रूप से समावेशी आवास सुनिश्चित करना जो वर्तमान में उचित आश्रय के बिना या फिर जीर्ण शीर्ण परिस्थितियों में जीवन यापन कर रहे हैं।
अब आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं। जितनी भी योजनाएं हैं उनके बारे में, सबके बारे में आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, क्योंकि मैं बार-बार कह रहा हूँ इनसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में हर साल पूछे जा रहे हैं। धन्यवाद।